इंडिया जैसे देश में 98% motivational speaker, high ticket price भी हो और प्रॉफिट मार्जिन भी हाई हो और स्टॉक रखना ना पड़े, क्लाइंट बहुत बेहतर हो, इससे बढ़िया business क्या होगा? इंडस्ट्री आपको 10 साल, 20 साल, 30 साल, 50 साल तक अच्छा business करके देगी।
Metta's Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
Hi friends, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्ट करती है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारा फ्रेंचाइजी नेटवर्क और डीलरशिप नेटवर्क है। फ्रेंड्स, मुझे बड़ा दुख होता है जब मैं स्पीकर्स की बात को सुनता हूं, देखता हूं कि वो अपने आ, नाम के साथ में business कोच लिखते हैं और business कोच लिखने के बावजूद भी उनको एक्चुअल business की प्रॉब्लम और उनका सॉल्यूशन नहीं पता होता। क्यों? क्योंकि उन्होंने प्रैक्टिकल नॉलेज की नहीं होती। Most of the time India जैसे देश में 98% motivational speaker, business coach, business consultant practically business नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो कई बार आपको वो चीज डिलीवर नहीं कर पाते जो आपको वास्तविकता में चाहिए होती है। मतलब business की बेसिक प्रॉब्लम्स क्या है, business की एडवांस प्रॉब्लम्स क्या है, business की प्रॉब्लम्स का रियल सॉल्यूशन क्या है, ये किसी किताब में नहीं लिखा हुआ। इसीलिए जरूरत होती है ऐसे व्यक्ति के साथ मिलकर business को समझने की जिसने अपनी लाइफ में प्रैक्टिकल business किया हो। और मैं आप लोगों को आमंत्रित भी करता हूं, आप मेरी कंपनी में आए, मेरे शोरूम्स को देखें, मेरे शोरूम सेटअप के साथ देखने के बाद आपको ये समझ में आएगा कि yes, doctor Amit Maheshwari real life में business कर रहे हैं और business से संबंधित Videos ही हमारे लिए लेकर आते हैं। आज हम इसी विषय पर बात करने वाले हैं, how to select highly profitable business. Friends, किसी भी business का सिलेक्शन करते समय ना लाइफ में हमें ये जरूर देखना चाहिए कि क्या वो business, क्या वो इंडस्ट्री, क्या वो प्रोडक्ट, क्या वो सर्विस हमें भविष्य में आगे बढ़ने की संभावनाएं देती है। और यदि आपको लगता है कि भविष्य में आगे बढ़ने की संभावनाएं नहीं है, मतलब ये इंडस्ट्री तो खत्म होने वाली है, तो ऐसी इंडस्ट्री में इन्वेस्ट ना करें क्योंकि आपका ब्राइट फ्यूचर नहीं होगा। बहुत सारे लोग एक इंडस्ट्री में आते हैं और केवल इसलिए छोड़ देते हैं क्योंकि वो आने वाले समय वो इंडस्ट्री ऑब्सोलेट हो जाती है, आउट ऑफ मार्केट हो जाती है। तो ध्यान रखिए, अगर आप किसी भी business का सिलेक्शन करने जा रहे हैं या आप एक स्टार्टअप करने जा रहे हैं या एग्जिस्टिंग business कर रहे हैं और आपको अंदाजा है कि कितने समय में मेरी इंडस्ट्री कोलैप्स कर जाएगी, तो सही समय पर आप सही business का चयन कर लें ताकि आप भी इंडस्ट्री के साथ साथ तेजी से ग्रो होते रहें। अब किसी भी business का सिलेक्शन करते समय हमें कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातें उसमें चेक करनी चाहिए जिसकी वजह से हमें निर्धारित कर सकें कि भाई ये इंडस्ट्री मेरे लिए बहुत बेस्ट है। तो how to select highly profitable business, उसमें 8 ऐसे एलिमेंट्स हैं कि अगर किसी भी business में ये आठों एलिमेंट मुझे मिल जाएं तो वो business और वो इंडस्ट्री मेरे लिए बहुत बेस्ट होगी। सबसे पहला है जीरो स्टॉक। फ्रेंड्स, कुछ साल पहले ना ये कहा जाता था कि स्टॉक is money, मतलब जितना मटेरियल मेरे गोडाउन में भरा हुआ है ना वो सब मेरे लिए मनी है।
और समय समय के अनुसार सोचने की क्षमता और योग्यता बदल जाती है। कुछ समय बाद ये रियलाइज हुआ कि भाई स्टॉक तो मेरे लिए मनी है ही नहीं, क्योंकि इतना स्टॉक तो मेरे पास हमेशा रहना है, इसका मतलब इतना पैसा तो मेरा हमेशा ब्लॉक रहना है। और कहते नहीं कि स्टॉक की वैल्यू बढ़ रही है तो कौन सा मुझे सारा स्टॉक बेचकर पैसा कैश कर लेना है, नहीं ना। इसका मतलब stock is not a money, stock is a reserved money या ब्लॉक्ड मनी जिसका मैं इस्तेमाल नहीं कर पाऊंगा। तो नया सेगमेंट आया क्या, जीरो स्टॉक इज मनी। अगर आपके पास स्टॉक नहीं है और आपका वेंडर सही तरीके से सही समय पर आपको मेटल सप्लाई देता है तो उस पैसे को जो स्टॉक में आपने डेड किया था उसको ठीक तरीके से यूटिलाइज करके आप business को नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं। तो जीरो स्टॉक इज मनी का कॉन्सेप्ट सेकंड कॉन्सेप्ट आया और आज के समय पर सबसे हिट कॉन्सेप्ट है। तो आपको ये देखना है कि किसी भी business का सिलेक्शन आप कर रहे हैं वहां पर जीरो स्टॉक अगर है, मतलब आपको स्टॉक मेंटेन नहीं करना, स्टॉक में पैसा लगा के नहीं रखना, पैसा ब्लॉक नहीं करना, रिजर्व नहीं करना, तो वो इंडस्ट्री आपके लिए बहुत बेस्ट है। आज बहुत सारी इंडस्ट्री के बारे में आपको बताऊंगा और एक ऐसे business अपॉर्चुनिटी के बारे में बताऊंगा जो आपको सोचने का तरीका बिल्कुल बदल के रख देगा कि भाई ये इंडस्ट्री मेरे लिए बहुत बढ़िया है। तो जीरो स्टॉक बेस्ड business है तो बहुत अच्छा business है। नेक्स्ट, प्री सेल टेक्निक। आज बहुत सारे business ऐसे हैं जहां पर स्टॉक तो आपको करना ही नहीं है, लेकिन रिटेल या होलसेल करने के लिए भी माल आपको अपने पास रखना नहीं है। वहां पर क्या होगा, make to order based concept है। अब मेक टू ऑर्डर का मतलब होता है कि पहले आप चीजों को बेच देंगे, उसकी टू डी उसकी थ्री डी डिजाइन के आधार पर या उसके एक प्रपोज प्लान के आधार पर, और बाद में जब ऑर्डर का अमाउंट मिल जाएगा तब आप उसको प्रोड्यूस करेंगे। मतलब पहले बेचेंगे बाद में बनाएंगे। ऐसी अवस्था में हमेशा आपके पास लिक्विडिटी रहती है और कभी भी पैसे की प्रॉब्लम आपके सामने नहीं आती। तो आपको ऐसे business का सिलेक्शन करना चाहिए जहां पर प्री सेल टेक्निक लगती हो, मतलब बेचा माल पहले जाता है और बनाया उसके बाद में जाता है। नेक्स्ट, हाई प्राइस टिकट। आपको ऐसे business का सिलेक्शन करना चाहिए जिसमें आपके प्रोडक्ट का प्राइस बहुत हाई हो, मतलब वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट वो हाई हो, जैसे 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख, 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख, 1 करोड़ तक का प्रोडक्ट। ऐसे केस में अगर आपको सेल्स के लिए पहले माल बनाना भी नहीं है, टिकट प्राइस भी हाई है, तो बड़ा अमाउंट भी आपको एडवांस में आने वाला है, है ना। तो आपको हाई प्राइस टिकट का सिलेक्शन करना चाहिए, क्योंकि कई बार ये देखा गया है कि रेशियो ऑफ प्रॉफिट कम होने के बावजूद भी हाई प्राइस टिकट में मार्जिन बड़ा हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, आपका प्रोडक्ट 50 लाख रुपए का है और आपका प्रॉफिट केवल 10% है, तो यहां पर आपका प्रॉफिट कितना हुआ, 5 लाख रुपए। अगर मान लीजिए आपके प्रोडक्ट का प्राइस ही 10 रुपए है और वहां पर आपको 10% मार्जिन है, तो आपका प्रॉफिट कितना हुआ, 1 रुपया। अगर आपको 1 लाख रुपए चाहिए तो 1 लाख प्रोडक्ट की आपको सेल करनी पड़ेगी। मतलब प्राइस टिकट जितना छोटा होगा उतना ज्यादा वॉल्यूम पर काम करने में आपको मिलने वाला प्रॉफिट बड़ा होगा। लेकिन जहां पर प्राइस टिकट बहुत हाई है वहां आप आसानी से हाई टिकट प्राइस के साथ एक अच्छे प्रॉफिटेबिलिटी के साथ business को तेजी से आगे बढ़ा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो बात होनी चाहिए वो क्या, H N I clients. Friends, दो तरह के प्रोडक्ट हैं, एक जरूरत वाले जो एक मध्यम वर्गीय परिवार या लोअर जो कम्युनिटी है उसके लिए बनाया जाता है, और एक प्रोडक्ट होता है जो हाई एंड क्लाइंट के लिए बनाया जाता है, हाई नेटवर्क इनकम क्लाइंट, ऐसे क्लाइंट जिनकी इनकम बहुत हाई है, मतलब वीआईपी, वीवीआईपी या प्रीमियम सेगमेंट के जो क्लाइंट हैं उनके लिए प्रोडक्ट बनाया जा रहा है। अगर आप ऐसा प्रोडक्ट सिलेक्ट करते हैं तो भी बहुत बढ़िया होगा, क्योंकि एच एन आई जो होते हैं ना वो प्राइस के बारे में, डिस्काउंट के बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं करते हैं, तो अच्छे से वो डील करते हैं, है ना। उसके बाद high profit margin, friends high ticket price भी हो और प्रॉफिट मार्जिन भी हाई हो और स्टॉक रखना ना पड़े, क्लाइंट बहुत बेहतर हो, इससे बढ़िया business क्या होगा। तो आपको ये देखना है कि हाई प्रॉफिट मार्जिन हो, दस परसेंट तो कहते हैं ना हक ईमान का प्रॉफिट होता ही है, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट, सौ परसेंट तक का मार्जिन हो। ऐसे बहुत सारे business हैं जिसमें सौ छोड़िए हजार परसेंट तक का भी मार्जिन है, पर अब लोग कमेंट करने लग जाएंगे सर हमें बता दो कौन सा हजार परसेंट का। अरे आप पचास परसेंट के मार्जिन तक के business को भी कर लेना तो वो भी आपके लिए बहुत बेहतर होगा, जहां पर प्राइस टिकट बहुत हाई हो। उसके बाद solution of a common problem, आप कोई ऐसी कॉमन प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो जिसकी जरूरत लोगों को रहने ही रहने वाली है, तो भी समझ लीजिए आपने सही business का सिलेक्शन किया। उसके बाद लो कंपटीशन, फ्रेंड्स जहां पर एच एन आई क्लाइंट होते हैं, बड़ा इन्वेस्टमेंट सेटअप लगा हुआ होता है, वहां पर कई बार लो कंपटीशन होता है। क्यों? क्योंकि वहां पर एक एंट्री बैरियर लगा होता है कि हर व्यक्ति उस business में घुस नहीं सकता, उसको business का सेटअप करने में बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट लगानी पड़ती है, बहुत सा सिस्टम डेवलप करना पड़ता है, बहुत एडवांस तरीके के इक्विपमेंट्स एंड गैजेट्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो आपको देखना है कि ऐसी इंडस्ट्री का सिलेक्शन आप करें जिसमें कंपटीशन बहुत लो हो। अगर कंपटीशन लो होगा तो आसानी से छोटे लोग उसमें घुस नहीं पाएंगे, और घुस नहीं पाएंगे तो व्यापार अच्छे प्रॉफिटेबिलिटी के साथ आगे बढ़ेगा। उसके बाद फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी, मैं कहता हूं एक business में सारे पॉइंट्स हैं लेकिन फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी नहीं है और वो इंडस्ट्री अगले तीन साल में खत्म हो जाएगी, तो मेरा आपको सजेशन है ऐसी इंडस्ट्री में जाना ही नहीं चाहिए। आपको जाना ही ऐसी इंडस्ट्री में चाहिए जिसमें भविष्य में आगे बढ़ने की संभावनाएं अपार हैं। अगर आगे बढ़ने की अपार संभावनाएं हैं तो वो इंडस्ट्री आपको दस साल, बीस साल, तीस साल, पचास साल तक अच्छा business करके देगी और आप आने वाली जनरेशन को वो business ट्रांसफर भी कर पाएंगे। बहुत सारे लोग business का सिलेक्शन करते समय यही देखते हैं क्या वो business मैं इतना बड़ा कर दूं कि आने वाली जनरेशन संभाले। उसके लिए जरूरत है फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी वहां होनी चाहिए। अगर फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी है ही नहीं तो कितना भी अच्छा प्रॉफिट हो, एक समय बाद वो business बंद हो जाना है, तो ऐसा काम करना ही नहीं चाहिए। तो ये आठ एलिमेंट हैं, वो जिस भी business में होंगे वो हाईली प्रॉफिटेबल होने के साथ साथ ग्रोथ की पॉसिबिलिटी में ज्यादा होगा और ऐसा business आपको जरूर करना चाहिए। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।